ठीक है, एंड ऑफ Ideology की विचारधारा मुख्यतः मुख्यतः सबसे पहले 1955 में अमेरिका में आती है। 1955 में अमेरिका में आती है। अमेरिका के प्रमुख विद्वान डेनियल बेल डेनियल बेल और रॉबर्ट ई लेन, याद रखिएगा इतिहासकारों के इनके नाम याद रखिएगा, ऐसे नाम पूछेगा। डेनियल बेल और रॉबर्ट ई लेन जो हैं, इन्होंने ही सबसे पहले यह विचारधारा दिया और यह विचारधारा उन्होंने ने इस दृष्टिकोण से दिया। इन्होंने कहा कि विश्व में अब विचारधारा नामक ऐसी कोई चीज़ नहीं रह गई है। विश्व में इतना ज़्यादा मत मतांतर, इतने ज़्यादा विचारों में बदलाव आ गए हैं, इतने ज़्यादा परिवर्तन आ गए हैं, इतने अलग-अलग मत आ गए हैं और उनमें आए दिन लगातार उन मतों में बहुत सारे परिवर्तन हो रहे हैं, बहुत सारे उनमें बदलाव आ रहे हैं, चाहे और उसके फलस्वरूप बहुत सारी सामाजिक मान्यताएं, धार्मिक मान्यताएं आदि मान्यताएं जो पहले किसी विचारधारा पर आधारित हैं, सबके स्वरूप में लगातार परिवर्तन होता जा रहा है। इसीलिए वास्तव में अब वर्तमान विश्व को किसी भी विचारधारा में या किसी एक विचारधारा में बांध कर देखा जाना संभव नहीं है। इसलिए वर्तमान परिदृश्य में अब किसी प्रकार की भी विचारधारा नहीं रह गई है और सभी प्रकार की विचारधारा समाप्त हो चुकी है और विश्व को वास्तव में कोई विचारधारा की आवश्यकता भी नहीं है। यही जो शब्द है यह कहलाता है आपका विचारधारा का अंत, एंड ऑफ Ideology. ठीक है, जो किसी विचारधारा को नहीं मानता है और मानता है कि अब कोई विचारधारा नहीं रह गई है, क्योंकि सभी विचारधाराओं में इतना ज़्यादा मिक्सचर हो गया है, इतने ज़्यादा नए नए मत मतांतर विचार आ गए हैं और आए दिन रोज़ नए नए विचार आ रहे हैं, उनमें परिवर्तन हो रहा है कि अब एक कोई विचार रह ही नहीं गया हो जो कांस्टेंट हो, जो स्थिर हो, जिसका सब पालन करें, तो सब विचारधारा जो हैं अब मिक्स्ड हो चुकी हैं और लगातार उनमें परिवर्तन हो रही है, इसीलिए कोई मूलभूत विचारधारा नहीं बची है। इसे कहते हैं एंड ऑफ Ideology. इसी व्यवस्था से संबंधित एक, एक और मत है, एक प्रमुख इतिहासकार हैं, वह भी अमेरिका के हैं, ठीक है, तो इनका, इनका नाम है Francis Fukuyama. Francis फ्रांसिस फुकुयामा, याद रखिएगा जो डेनियल बेल हैं, डेनियल बेल का जो, जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है उन्होंने लिखा है, उसका नाम है end of ideology on the exhaustion of the political theory. ठीक है, डेनियल बेल किताब का नाम क्या है? End of ideology on the on the on the exhaustion, E X H A U S T I O N, on the exhaustion of of political ideas, political ideas in the fifties, in the fifties. यह किसकी किताब है? यह है डेनियल बेल किताब है। फ्रांसिस फुकुयामा जो हैं ये भी महत्वपूर्ण पॉलिटिकल थिंकर हैं, अमेरिका के राजनीतिक चिंतक और दार्शनिक हैं। इन्होंने एक बड़ा महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखा इसी विचारधारा के से संबंधित, वह ग्रंथ है end of the history, end of the history, end of the history and the last man. ये महत्वपूर्ण ग्रंथ है, ये फ्रांसिस फुकुयामा का ग्रंथ है end of the history and the last man, इतिहास का अंत और अंतिम व्यक्ति, इतिहास का अंत और अंतिम व्यक्ति। ठीक है, इन्होंने इसमें क्या कहा समझेगा, इसमें इन्होंने कहा फ्रांसिस फुकुयामा ने कि इतिहास का अंत हो चुका है, मतलब इसका तात्पर्य था, इन्होंने कहा कि किसी भी वैचारिक इतिहास का अंत हो चुका है, अब जो वैचारिक द्वंद्व की प्रक्रिया थी वो समाप्त हो चुकी है, जो विचारों में मत मतांतर द्वंद्व थे सब समाप्त हो चुके हैं, और यह द्वंद्व की प्रक्रिया जो मुख्यतः पूर्वी देशों और पश्चिमी देशों में वैचारिक द्वंद्व था यह वास्तव में समाप्त हो चुका है, अब ऐसा द्वंद्व नहीं रह गया है। अब वास्तव में क्या है, वो कहते हैं अब एकमात्र विचारधारा ही बची है। वह कौन सी विचारधारा है? वो कहते हैं वह विचारधारा है उदा पश्चिम सभ्यता का उदारवादी लोकतांत्रिक, ठीक है, विचारधारा, पश्चिमी संस्कृति का जो उदारवादी लोकतांत्रिक विचारधारा है यही अब एकमात्र प्रभावी है, यही एकमात्र अस्तित्व में है और यही व्यवस्था रहेगी, अन्य सभी व्यवस्था समाप्त हो चुकी है। तो वास्तव में कुल मिला के समझिए ये केवल क्या किए, यह अमेरिका की इस विचारधारा को एक प्रकार से महिमा मंडित किए और बताया कि अब विचारधारा सब खत्म हो गई, पश्चिम की बस यही एक विचारधारा बची है। ठीक है, यह इनका दृष्टिकोण यहाँ पर ऐसे ही रह गया जैसे कि टॉयनबी और स्पेंगलर का पश्चिम, ठीक है, पश्चिम, पश्चिमवादी दृष्टिकोण था।
और इस दृष्टिकोण को जिसे कहते हैं पश्चिम का नशा, ठीक है, इसे कहते हैं वेस्टॉक्सिफिकेशन, इसे कहते हैं वेस्टॉक्सिफिकेशन। वेस्टॉक्सिफिकेशन का मतलब होता है पश्चिम का नशा या पश्चिम के प्रति उन्माद की भावना रखना, ठीक है, वेस्टॉक्सिफिकेशन। तो ये यही मानते हैं, इसीलिए कभी-कभी इन्हें कहा, इनकी आलोचना करते हुए कहा जाता है कि यह कोर्ट फिलासफर हैं, ठीक है, court philosopher of global, global capitalism हैं, यह court philosopher of global capitalism हैं, ठीक है। एक प्रकार के जो वैश्विक पूंजीवादी पद्धति है उसके ये दरबारी दार्शनिक हैं। जैसे पहले दरबारी इतिहासकार होते थे, जो चारण भाट होते थे, वे अपने लोगों का, अपने आश्रयदाता की प्रशंसा करते थे, उनका ही प्रचार प्रसार करते थे। वैसे ही ये भी पश्चिम के हैं, तो पश्चिमी के समझिएगा ये दरबारी दार्शनिक हैं, ठीक है। तो आपका ये हो गए फ्रांसिस फुकुयामा। अब हम लोग आते हैं उत्तर आधुनिकतावाद। उत्तर आधुनिकतावाद इसी एंड ऑफ आइडियोलॉजी की विचारधारा से निकला है, समझिएगा। जो उत्तर आधुनिकतावाद है, Post-Modernism, Post-Modernism की विचारधारा मुख्यतः एंड ऑफ आइडियोलॉजी की विचारधारा का ही अग्रवर्ती स्वरूप है, इसी से उद्भूत हुआ है। Post-Modernism का यह विचारधारा पहली बार इसका उद्भव 1960 के दशक में, Post-Modernism का उद्भव 1960 के, के दशक में अमेरिका में हुआ, ठीक है। 1960 के दशक में जो उत्तर आधुनिकतावाद की विचारधारा है यह सबसे पहले कहाँ आई? यह सबसे पहले अमेरिका में आई, ठीक है। यह वास्तव में जबकि इतिहास के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए, इतिहास के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए, इस शब्द का पहली बार प्रयोग, उत्तर आधुनिकतावाद शब्द का पहली बार प्रयोग आर्नाल्ड टॉयनबी ने, आर्नाल्ड टॉयनबी ने और स्टडी ऑफ हिस्ट्री में किया है। और स्टडी ऑफ हिस्ट्री इतिहास एक अध्ययन में किया है। और स्टडी ऑफ हिस्ट्री में किसने किया? आर्नाल्ड टॉयनबी ने। याद रखिएगा इतिहास के अर्थ में, क्योंकि उत्तर आधुनिकतावाद एक ऐसी विचारधारा है, अभी आगे चर्चा करेंगे, जो <clears throat> हर डिसिप्लिन पे लागू होती है, हर पद्धति पे लागू होती है। जैसे आपका उ-, आ, उत्तर सांस्कृतिक अवस्था, उत्तर हिंदी की अवस्था, उत्तर आलोचनात्मक, आलोचनात्मकता, हाँ, या उत्तर संस-, संस्कृतिवाद या उत्तर संरचनावाद। तो मतलब उत-, यह क-, हर विधा में, हर, <clears throat> हर पद्धति में यह, यह पद, यह सिस्टम लागू हो जाता है। लेकिन इतिहास में शब्द का प्रयोग किसने किया है? आर्नाल्ड टॉयनबी ने पहली बार किया है। अब उत्तर आधुनिकतावाद समझिए है क्या, पहले ये लिख लीजिए दो चार इसके इतिहासकार, इसके समर्थक, इस, इस विधा के प्रमुख समर्थक इतिहासकार कौन-कौन हैं।
या विद्वान कौन कौन हैं? एक तो आपके हो गए अर्नाल्ड टॉयनबी, इस शब्द का प्रयोग किए हैं मान लीजिए, लेकिन वास्तव में अर्नाल्ड टॉयनबी समझिए पूरी तरह से उत्तर आधुनिकतावादी नहीं है, ठीक है। अब बल्कि जो प्रमुख इतिहासकार हैं और वो कौन कौन से हैं, इनमें सबसे पहले इतिहासकार आते हैं जो उत्तर आधुनिकतावाद के हैं, वे हैं, ये पूछेगा निम्नलिखित में कौन सा इतिहासकार उत्तर आधुनिकतावादी नहीं है? Jacques Derrida, Jacques Derrida, Proudhon, Jacques Derrida, Proudhon, Jacques, Jacques Lacan, Jacques Lacan, Jacques Derrida, Jacques Lacan, Proudhon, Noam Chomsky, Noam, Noam Chomsky, Jean Francois Lyotard, Jean Francois Lyotard, Jean Francois Lyotard, Michel Foucault, Michel Foucault, Fou sorry Foucault, John Fiske, Michel Foucault, John Fiske आदि, जॉन फिस्के आदि इसके प्रमुख इतिहासकार हैं जिन्होंने इस पे वार्तालाप किया है, जिन्होंने इस पद्धति पे काम किया है। ठीक है, अब समझिएगा जो उत्तर आधुनिकतावाद वाद मैंने पहले चर्चा किया कि यह बेसिकली इंड ऑफ आइडियोलॉजी से निकला है। इसका मतलब है इंड आइडियोलॉजी कोई विचारधारा को नहीं मानती तो ये भी नहीं मानती होगी। <clears throat> मुख्यतः उत्तर आधुनिकतावाद एक ऐसी व्यवस्था है, एक ऐसी संरचना है जो हर विधा पे लागू हो जा रही है। उत्तर मार्क्सवाद, उत्तर हिंदी साहित्य का विकास, उत्तर संरचनावाद, उत्तर धार्मिकतावाद, ठीक है, तो उत्तर हीगलवाद सब पे आजकल लागू हो रहा है। ठीक है, तो यह एक ऐसी विचारधारा है मुख्यतः जो किसी विचारधारा को नहीं मानती। समझिएगा कि उत्तर आधुनिकतावाद एक ऐसी विचारधारा है जो किसी विचारधारा को नहीं मानती है और यह कहती है कि वर्तमान में कोई भी विचारधारा नहीं रह गया है, सभी विचारधारा समाप्त हो चुके हैं और किसी विचारधारा में किसी को बांधा नहीं जा सकता है।
इसीलिए इतिहास के संदर्भ में जो Post-Modernism की विचारधारा है यह कहती है, यह कहती है कि history is nothing but the illusion of the words. यह कहता है कि history is nothing but the illusion of the words. वो कहता है इतिहास और कुछ नहीं, केवल शब्दों का मायाजाल है। कहता है इतिहास और कुछ नहीं, यह केवल शब्दों का मायाजाल है। History is nothing but the illusion of words. और यह कहता है क्या? कहता है इतिहास में भी अब कोई विचारधारा नहीं रह गई है, सब विचारधारा समाप्त हो चुकी है। और कहता है कि इतिहास क्या है? इतिहास गप्प है, इतिहास एक मिथक है, इतिहास एक कल्पना है, इतिहास एक मायाजाल है, ठीक है, इतिहास में वास्तविकता कुछ नहीं है। तो इतिहास की विचारधारा को भी ये पूरी तरह नकार देता है, ठीक है। वास्तव में तो मैंने कहा कि किसी विचारधारा को नहीं मानता है, यह सभी विचारधारा का निषेध करता है। अगर वास्तविक रूप में देखा जाए तो वास्तव में यह विचारधारा मुख्यतः दो बातों पर आधारित है। पहला तो यह विचारधारा मुख्यतः समाजवादी जो चिंतन की, ठीक है, की पद्धति है, प-, पद्धति है, समाजवादी चिंतन की जो, आ, पद्धति है या सिस्टम है, उसको वह व्यर्थ सिद्ध करने का प्रयास करती है कि समाजवादी जैसी अब चिंतन विंतन कुछ रह नहीं गया है, सब बेकार है, सब कुछ है नहीं इसमें। और दूसरा ही क्या काम करती है, मतलब समाजवादी वाली जो विचारधारा है, चिंतन की विचारधारा है, उसको वो समाप्त की बात करती है। दूसरी क्या करती है, यह साम्राज्यवादी जो लड़ाई चल रही है विश्व में, साम्राज्यवादी लड़ाई में यह भूमंडलीकरण के नाम पर, यह भूमंडलीकरण के नाम पर मुख्यतः साम्राज्यवाद के लिए एक सांस्कृतिक, एक सांस्कृतिक आधार, एक सांस्कृतिक आधार प्रदान करने का प्रयास करती है। समझिएगा, एक सांस्कृतिक आधार प्रदान करने का प्रयास करती है। इसका मतलब क्या है कि साम्राज्यवादी दौर में जब विश्व के जो मजबूत देश हैं, जो अपने, जो अपनी पहुंच विश्व के अन्य संसाधनों तक पहुंचाना चाहते हैं, चाहे वह, चाहे वह आपका नियो, नियो इम्पीरियलिज्म का माध्यम हो, जिसे हम नव साम्राज्यवाद के रूप में देखते हैं, चाहे वह नियो कॉलोनिज्म का माध्यम हो, जिसे हम नव उप, नव उपनिवेशवाद के माध्यम से देखते हैं, तो चाहे हम बहुत सारे पेटेंट कानूनों के माध्यम से देखें या विश्व की जो ऋण प्रदायी संस्थाएं होती हैं वे लोग विश्व के संसाधनों पर अधिकार करने की बात करती हैं, तो ये सब भूमंडलीकरण के नाम पर पूरे विश्व में जो ग्लोबलाइजेशन का सिस्टम चल रहा है वह पूरे देश तक अपनी पहुंच बनाने का मजबूत देश जो हैं लगातार प्रयास कर रहे हैं। तो उन देशों के लिए एक सांस्कृतिक आधार प्रदान करने का यह प्रयास करता है Post-Modernism, और इसमें कुछ है नहीं। तो इसीलिए सब विचारधारा को नकार देता है, कहता है कि अगर सब देश अपनी विचारधारा में फंसे रहेंगे और सब देश अपनी विचारधारा में बंधे रहेंगे तो निश्चित तौर से इन विचारधारा का खंडन करेंगे। इसीलिए ये लोग हर प्रकार की विचारधारा का ही खंडन कर दे रहे हैं, कह रहे हैं कोई विचारधारा है नहीं, ठीक है। इसीलिए वास्तव में यह साम्राज्यवाद का नए तरीका का यह एक वैचारिक आधार प्रस्तुत कर रहा है।
यह यह पश्चिमी देशों को, मजबूत देशों को, अन्य देशों तक, जो गरीब देश हैं, जो विकासशील देश हैं, उनके संसाधनों तक इनकी पहुंच बनाने के लिए उनको एक सांस्कृतिक आधार प्रदान करने का प्रयास कर रही है। इसीलिए इसकी आलोचना करते हुए फ्रेडरिक जैक्सन कहते हैं, यह कहते हैं यह साम्राज्यवाद का सांस्कृतिक तर्क है। फ्रेडरिक जैक्सन कहते हैं इसकी आलोचना करते हुए कि यह विचारधारा मुख्यतः साम्राज्यवाद का सांस्कृतिक तर्क है। ठीक है, इसे कहते हैं साम्राज्यवाद का सांस्कृतिक तर्क। फ्रेडरिक जैक्सन कहते हैं इसे साम्राज्यवाद का सांस्कृतिक तर्क, जबकि नोम चोम्स्की इसे कहते हैं कि यह एक प्रकार का सहमति निर्माण उद्योग है। यह क्या है? नोम चोम्स्की कहते हैं कि यह एक प्रकार का सहमति निर्माण उद्योग है। यह ऐसा उद्योग है जो विश्व के देशों में सहमति सहमति बनाने का प्रयास कर रहा है ग्लोबलाइजेशन के नाम पर कि पूरा विश्व जो है एक हो गया है, वैश्विक अर्थव्यवस्था की बात कर रहा है, ठीक है, हाँ, और और इन सब के माध्यमों से अप, अपने अपने जो जो नियो इम्पीरियलिज्म की भावना है, नियो कॉलोनिज्म की भावना है, उसको पूर्ण करने का भी प्रयास कर रहा है। इसीलिए नोम चोम्स्की इसको सहमति निर्माण उद्योग कहते हैं। ठीक है, और नोम चोम्स्की आपको पढ़ाया था, नोम चोम्स्की ने मुख्यतः लिंग्विस्टिक हिस्ट्री दिया है। लिंग्विस्टिक हिस्ट्री भाषाई इतिहास के प्रतिपादक है नोम चोम्स्की। ठीक है, तो इसे कहा है नोम चोम्स्की ने और इसे कहा है फ्रेडरिक जैक्सन ने। ठीक है, तो कुल मिला के यह विचारधारा इतिहास को इसी प्रकार की विचारधारा को मान नहीं मानती, यह इतिहास को गल्प, कल्पना, मिथक के रूप में परिभाषित करती है। एक प्रकार से साम्राज्यवादी हितों के अनुरूप यह नवीन जो मजबूत देश हैं उनके लिए सांस्कृतिक आधार प्रदान करने का कार्य करती है, इसीलिए यह किसी अन्य विचारधारा को नहीं मानती है।